अमस्कार, डेट है आज 29 अक्टोबर 2020 और आप लोगों को स्वागित करता हूँ प्रिलिम सुर्य एंटिट न्यूज डिसकासन पर, पहले हम कॉंटेंट दिख लेते हैं, फर्स्ट आटिकल यहाँ पर है इंडिया उस्ट्रिलिया सर्कुलर एकोनोमी हैकातों के बारे में, ने दिसंबर के माहिने में, तो और्गनाइजर कौन-कौन सा है, और्गनाइजर यहाँ पर है, अटल इनोवेशन मिशन इन एस्टिक वेस्ट रिडक्शन और फूर्थ की तिम है, रिसाइकलिंग क्रिटिकल एनरजी, मेटल्स एंड यूज टिकल, नेक्स आटिकल है यहाँ पर बीच में, बेसिक एक्सचेंज और कोपरसन एग्रिमेंट साइन किया गया है, तो यहाँ पर पहले से ही, डीप मिलिटरी कोपरसन के लिए, लिमुआ, मतलब कि लॉजिस्टिक एक्सचेंज, मेमरान नाम आप एग्रिमेंट, और कॉम कासा, कॉम्मुनिकेशन, कॉम्पर्ट से यह और भी accurate हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर इंडिया एक्सेस कर सकता है, information on map, satellite images, topographical and aeronautical data, इससे navigation and targeting और भी मजबूत हो जाएगा, और एक air force to air force cooperation between इंडिया and USA, लेस्ट आटिकल है, इंडिया and Central Asia dialogue के बारे में, under the chairmanship of external affairs minister, इंडिया and Central Asia dialogue संगडित हुआ, तो यह second edition था, key point क्या क्या है, तो यहाँ पर participant कौन-कौन थे, foreign minister of Kazakhstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan and first deputy foreign minister of Kyrgyzistan Republic, तो यहाँ पर इंडिया के दौरा, 1 billion US dollar line of credit दिया गया, for priority development project in field such as energy, IT, healthcare, education and agriculture, ठीक है, तो यहाँ पर minister के दौरारा कहा गया, इंडिया के साथ Central Asian context का, cooperation कितना जोरूरी है, COVID-19 से लणने के लिए, और यहाँ पर इंडिया का जो effort है, छावार पोट को modernize करने के लिए, यह भी appreciate किया गया, क्योंकि छावार एक क्या है, छावार एक important link है, in trade and transport communication between the markets of Central Asia and South Asia, ठीक है, नेक्स टाटिकल है, कौन सा प्लेस हाल फिलाल मिनेज में है, इससे संबंदित, तो यहाँ पर हम discuss क ठीक है, तो यह complete हो जाएगा December 2020 के अंदर, तो यहाँ पर main key point हम देख लेते है, construct किया जा रहा है, national highway infrastructure development, corporation, ltd and ministry of road and transport highway, government of India के द्वारा, ठीक है, तो यह basically develop किया जा रहा है, as a corridor for trade and commerce between India and northeast and Bangladesh, ठीक है, तो यहाँ पर tourism भी promote हो सकता है, और जो people to people tie है, यह भी यहाँ पर increase हो जा connectivity प्रोवाइट करेगा between South Tripura and Cheetah Gong, ठीक है, तो Cheetah Gong and South Tripura के अंदर, जो road connectivity है, यह भी इससे increase हो जाएगा, next देखिए, कुछ additional point, फेनी बीज का और एक नाम है, जो चार्ट ग्राम में इसको बुलाया जाता है, मैत्री सत्यू के नाम से, और यह क्या होगा, जो फेनी रिफार ह connect करता है, Tripura and Cheetah Gong port, ठीक है, ठैंक यू for this, छेसरे,